ओम सिरी गनेशा नमदोस्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 23 सितंबर सौंबार की राशी फल के बारे में कि यह दिन उम राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा कुम राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजटिव रहने वाला है दोस्तो आपका प्रियास आज आपको अच्छी कामिया भी दिला सकता है यदि आप राजनीती में विश्वास रखते हैं तो इस समय प्रियास कर सकते हैं आपको सफलता प्राप्त हो सकती है संतान पक्ष आज अनुकूल रहने की संभावना बन रही है आज आपको अचानक धन प्राप्ती के भी अवसर प्राप्त हो सकते हैं इसमें आपका भग्य अच्छा साथ देगा साथि साथ आज आपके प्रतेकारे सरलता पूरुवक संपन होंगे किसी मनोहर इस्थल पर प्रवास हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो लाबदैक रहेगी घर की साज सजावट में नयापन लाएंगे वहन शुक भी आज आपको प्राप्त होगा नई योजनाएं और विचारधरा की नवीनता से व्यपार प्रगर्ती की दिसा में अगरसर होने लगेगा कला के प्रती आज आपकी अभी रूची विशेश रहेगी आपकी आज अने को इक्छाएं पूरी हो सकती हैं जिससे आप प्रसन चित रहेंगे और बहुत समय से अटकी हुई कोई योजना पूर्ण हो जाएगी जिससे आपको अच्छा धनलाब भी होगा जिससे आपका मन बह जाप और अध्यत्मिक्ता आपको सांतिक अनुबब कराएंगे कार्य छेत्र में अपनी मेहनत से सफलता मिलेगी इसके फलसरूप आत्म विश्वास बढ़ेगा और मन उत्साहित रहेगा कार्य छेत्र के सवी काम सफल होंगे अठके हुए कार्य आज पूर्ण हो सकते हैं ग के रूप में भी मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज का समय आपके लिए काफी उतार चड़ाव से भरा रहने के बावजूद भी काफी अच्छा रहने वारा है मुस्किल हालात से बचने के लिए आपको एक प्रशादन आभूशन आदी के पीछे आज खर्च हो सकता है तनाव से बचने के लिए अपना कीमती वक्त बच्चों के साथ गुजारें जल्दबाजी में फैंसला ना लें ताकि जिंदगी में आगे आपको पच्चताना ना पड़ें साती साथ अपना काम किसी और पर ना टालें और स्वेम अपना कार्य करने की आदर टालें माता पिता का अवस्चे ध्यान रखें क्योंकि उनकी सेवा के बिना भग्य और सुक की प्राप्ती असंभव है साती साथ किरोध पर नियंत्रन एम वानी पर आज आपको सहियम रखना पड़ेगा ऐसा ना हो कि किसी का भ चारों से दूर रहना आपके लिए हित कर रहेगा दैनिक कारों में थोड़ा अवरोध आएगा साथी साथ कुछ परिस्तितियां आज ऐसी बन सकती हैं जो तनाव बढ़ाएंगे धर्मिक कारों के पीछे धन खर्च हो सकता है नए काम में रुकावट आ सकती हैं समस्याओं क को सुल जाने के लिए किसी की सलाह आप अवज चलें दोस्तों से वाद विवाद करने से बचें बहस करने से मुसीबत में आज आप फ़स सकते हैं यात्राओं को भी आज आप टा लें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के दोस्तो प्रेम संबंदों को मदूर बनाए रखने का प्रियास सफल हो सकता है दामपत्य जीवन आज अच्छा हो सकता है दामपत्य जीवन में तनाव उत्पन हो रहा है वहवी आज समाप्त हो सकता है आपको लव पार्टनर के साथ रोमांस करने का भरपूर मुका मिलेगा औ और आपके रिस्ते में मजबूत ही आएगी अपने प्रेम प्रसंग के बारे में इधर उधर की बाते ना करें आपको अपने जीवन में प्यार और रोमांस का स्वागत करने के लिए तयार रहना चाहिए यदि आप किसी रिस्ते में पहले से हैं या किसी की तलास में हैं तो वे मिल सकता है तो आपको इस मामलों में खुसी मिल सकती है रोमांटिक आकरशन की आज संभावना है मनोरंजन के लिए आज आप उनके साथ सिनेमा देखने जा सकते हैं और लंच वे डिनर भी आप साथ करेंगे दोनों के बीच कोई तोफो का भी आज आदान प्रदान होगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे भार की आज अधिकता रहेगी लेकिन अपने प्रियासों से कारों में आपको सफलता मिलेगी वैवसाई में धनलाब और नौकरी में तरक्की के योग रहेंगे अधिकारी आज आपके काम से प्रसन रहेंगे प्रॉपर्टी में निवेज करना लाबदायक रहेगा कारचितर में आज माहूल काफी अच्छा रहेगा और वैपार वैवसाय में आपको सफलता अच्छी प्राप्त होने की संभावना रहेगी आर्थिक लाब प्राप्ती के रास्ते खुल सकते हैं धनलाब संचे करने का भी प्रतन सफल हो सकता है साथ साथ आज आपको अपने वैवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती हैं जिनका आपको शकारात्मक प्रेणाम प्राप्त होगा जिनका वैवसाय के दरश्टी से आज की स्थिति आपके लिए काफी अनुकूल रहने वाली है और इस समय कुछ अच्छा लाब आपको विद्ध्यार्तियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है। दें तनाव को दूर करने के लिए अपनी जीवन सैली में थोड़ा बदलाव लाएं। बहते हुए जल में प्राहित कर दें और साथ इसाथ अपनी मनों कामने मांगें। दोस्तो ऐसा करने से भगवान भोलेनात बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे। समस्त प्रसनियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त मनों कामने भगवान भोलेनात अवश्य ही पून करेंगे। दोस्तो भगवान भोलेनात का सिर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट स्पोक्स में जै भोलेनात अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद।